इसको बोलते हैं बोलते हैं लैंड इस वेट एंड मड़ी मतलब वहीं पर आवाज निकाला करता था अवरी नाइट फ्रम दस्क टू डाउन मतलब एकदम साम से लेकर एकदम सूबा तर अपना आवाज निकालते रहता था खेक रॉग ओन ओन ये उसका जो सांट है उसको यह दिखाता है जैसे मेट अगलो नहीं कता है तर तर ऐसे रात को करते रहता है तो अधर क्रिएजर लोथ हीज वाइस मतलब लोथ मतलब होता है हेट करना तो अब सब कोई उसको वो हेट करते थे वो किसी को पसंद नहीं था उसका वोईस बट अलास देहाद नो चोईस पर उनके वास कोई चोईस नहीं था इंद था क्रैस केकोफा निंधैं मतलब होता है लौट अनप्लीजेंट सांद मतलब एक्दम पकवासा सांड ब्लेड आउट फॉम्ध कि लुए पे उसके नीचे ही तो में थे कर दा था तो ब्लेड आउट मतलब होता हार्श शांड आउट मतलब मतलब हाह से निकलता था हा साउन्द गदं from the symmetry at whose foot the frog each night. वही symmetry के foot के नीचे मतलम पीपेड के नीचे Each night mistrilled till morning night. मिस्ट्रिल मतलम सैंग अपना गाय करता था अपना मगढ में घदं तिल अगदम सुभा थुक्ष अगला सुभा थुक्ष नाइधर स्टोण नोर प्रेयर नोर स्टिक्स, इंसल्ट और कम्पलेंट और ब्रिक्स, द थिल्ट द स्ट्रिल्ट द फ्रॉक्ट डिटर्मिनेशन चाहे पथल वह मारे, चाहे भगवान से परातना करे कि भगवान इसको क्यों करता है यह नहीं करना चाहिए चाहे फिर सचदी से माहरे या फिर इन्सल्ट करुण काए कि बहुत गंदा काता ह wanna कुछ भी both zin गडरे कुछ भी एक करे उसका कोई जी नहीं कर पाया सिल मतलब उसको कई भी रोख नहीं पाया कोई कोई रोख नहीं पाया frog determination to display his heart's allegation allegation मतलब great joy वो जो करता था ना वो तर तर उसको बहुत मजा आता था उसका determination कोई नहीं रोप आ चाहे कुछ भी कोई करे पथल मारे जाहे complain करे insult करे कुछ भी but one night a night angle in the moonlight cold and pale purge upon the cemetery purge मतलब आके बैठा rest किया हुआ पे कास्टिंग फोर्थर मेलोडी वो अपना ऐसे मस्ती में वो काना चालो कर दी dumbstruck sat the gaping frog dumbstruck मतलब shocked surprised कि भाई यह कहां से हो आ जा रहा है wide open मतलब होता है कि हम जब चौक जाते तो मुझ खुला का खुला रहा जाता है ओ भाई यह कहां से नहीं कहां से आ कि इसलिए वो कितना अच्छा वाज किसका है और फोल एड्माइरिंग बॉल एड्माइरिंग मतलब प्रसंशा करना प्रेस करना सब को एदम प्रसंशा करने लगा बॉग में जितने लोग थे कि आर यह तो बहुत अच्छा गाना है मतलब गाह गारी है सब्सक्राइब को एकदम उस सुमेक ट्री के ऊपर देखने लगे रैप मतलब मगन में एकदम कोई इधर तरका कोई डिस्टबंत नहीं सब गदम मगन था उसमें सब्सक्राइब को एकदम नजदीक आ गए और सुलाइब को एकदम नजदीक आ गए अइन उसलाइटरी लूनuler मतला अकेला साथ लून होता है लाज वाटर बडभ अकेला रहता था प्रिकायन लेक्री ऑफ्त लॉन तलास ऽॉन ठा उसको बहुत अच्छा लगा ओ्छन रूने लगा नतलां वही और टोट पना मेरा का भच्चा छा टील्स मतलोग क्या होता है कि small duck, tiddlers, tiddlers मतलब होता है fish, captured, सब को एकदम towards and teals and tiddlers captured by our voice, सब को एकदम उसका voice से सब captured होगे थे एकदम, cheered on, सब को मस्ती कर रहे थे, in raptured, in raptured मतलब होता है कि intense joy, सब को बहुत मजा रहा था, bravo, भाई, खतर नाक, to divine, divine मतलब होता है कि बहुत pleasing था, बहुत अच्या था, in core, in core मतलब होता है भाई, एक बर और please यार, एक बर और night angle, एक बर और भाई सब, So the night angle once more, उसको कभी कोई इतना प्रशन सा कोई किसी ने नहीं किया था, क्योंकि इसलिए नहीं किया था, क्योंकि वो normal था ना, पर वहां पर क्योंकि frog इतना वो टर-टर करते रहता था कि सब परिशान हो गया था, और कोई अगर इतना अच्छा के गा देगा तो सबको तो अच्छा लगे गई, इसलिए वो applaus से वो काफी unused थी, इसलिए उसका जा प्रशन सा होने लगा, वो काफी खोश हो गई थी, इसलिए शुक रही गाने के लिए अगला दिन अगला निट्चा करने वाली थी गाने के लिए एक दम टुस्टे रह तेल एक तेल अपना ट्विस्ट की, की गाने के लिए खी वो श्ट टोल भाइ एस वो रो आवा जाए मिधा का स्टाटल मतला सदन शॉक तुरन्त रोक डिया गया उसको सौरी वह था वो यू स्वोग वो नैट इंगल बोली सौरी वह वोस्ट वो जो रहत विर्धक वो पल्लिट को I am the frog who owns this tree, यह जो ट्री है ना यहां पर मैं ओन करता हूँ, मेरा हक है इस पर In this bog, I have been, I have long been known, हम यहां पर एक दम बहुत दिनों से जाना जाता हूँ मैं For my splendid baritone, मेरा जो baritone है ना मतलब deep male voice जो है ना मेरा जो आवाज है इसके लिए में बहुत यहां से जाना जाता हूँ यहां पर मैं काफी मशूर हूँ है यहां पर And of course I will my pen for bog trumpet, bog trumpet है कि अमाली जी के magazine type का है या फिर एक book या फिर कुछ भी जो bog trumpet नाम का उसके लिए में लिखता भी हूँ Now and then, अग्दम हमेशा में लिखते रहता हूँ Do you, do you like my song? फिर वो बुली कि यार इतनों ख़दरनाक आगमी है मतलब बहुत बढ़ा आदमी लग रहा है में को इसलिए वो पूची कि Do you, do you like my song? कि आपको अच्छा लगा में लिखाना? Not too bad but far too long अच्छा उतना भी बुरा नहीं था पर लंबा बहुत था The technique was fine of course but technique सही था But it lacked a certain force लेकिन उसमें force नहीं था Oh the night angle confessed, night angle बोली कि हाँ हाँ ये तो सही है क्योंकि उसको लग रहा है कि यार वो बहुत बड़ा अगदम बहुत बड़ा विद्वान है Music में greatly flattered मतलब होता है कि कोई खुश हो जाता है कि कि हम ज्यादा प्रसंसा कर देते हैं कोई बहुत ज्यादा खुश हो जाता है And impressed बहुत ज्यादा खुश होना Critic, Critic मतलब क्यादा है Critic, Film Critic जो होता है Review अगरा देते है Review वो दिया था न कि उतना भी अच्छा नहीं था ठीक ही था Of such a note has discouraged her art of enthrot क्योंकि उसका art को किसी ने उतना बड़ा Critic जो हो चर्जा किया था वो बहुत खुश थे I don't think the song is I don't think the song is the songs divine Divine मतलब dievine मतलब very pleasing बहुत अच्छा तो नहीं था वो night angle बोल रही है कि बहुत अच्छा तो नहीं था Oh well at least it is mine लेकिन मेरा तो था कम से कम मैंने अपना गाना तो गाया That's not much to boost about लेकिन इसमें ज्यादा उच्छने की बात नहीं है boost मतलब excessive practice में ज्यादा अपने आपको यह नहीं करना है कि मैं बहुत अच्छा गाती हूं Set the heartless frog Heartless इसलिए बुला गया है क्योंकि सारे और तो लोग तो प्रसंचा कर रहेते हैं लेकिन यह frog को jealous feel हो रहा था मेर beginner ही रह जाओगी but with me you will be a winner लेकिन मेरे साथ अगर तुम training करोगी तो एक तुम एक winner बन जाओगी dearest frog the night angle breathed वो बोली this is a fairy tale वो बोली कि यह तो सपना जैसा है मेरे लिए and you are the mozard in disguise मतलब आप अगर मुझे training दे तो यह तो मेरे लिए सपना जैसा है and you are mozard in disguise मतलब उसको mozard जो है वो composer था history का बहुत बड़ा composer था उससे वो compare कर रही है वो frog को मतलब फुल आ दिये basically ताकि वो उसको training दे तो come to the earth before my eyes क्योंकि वो अगतम नीचे छुपा हुआ था ना तो उसको बले कि कम to earth मतलब जमीन में आओ मेरे इस आखो के सामने well I charge a modest fee वो frog बला कि ठीक है पर मैं modest fee charge करता हूं इसके लिए oh but you won't hurt you'll see लेकिन बला कि लेकिन तुमको कोई दिक्कत नी होगा तुम देख लेना now the night angle inspired वो गदम इंस्पायर होगा कि यार अगदम हमको इतना खतरनाक आदमी जो है वो मेरेको training देने वाल है flushed with confidence वो पूरा एकदम confidence से भर गई and fired with both art and adoration वो पूरा मतलब खुश हो गई थी और वो बहुत ज्यादा खुश थी उस टाइम sang and was a huge sensation वो अगदम सब को बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा गाती थी वो animals from four miles around वो अगदम सब दूर-दूर से आने लगे एकदम पूरा fog towards the magic sound क्योंकि उसका आवाज इतना अच्छा था कि सब को एकदम दूर-दूर से आने लगे वहाँ पे and the frog with great precision precision मतलब accuracy बहुत अच्छा से वो गाती थी ना the next morning it was raining अगला दिल लेकिन बारी शुरा था he began her vocal training लेकिन वो बुला कि तुमको चलो अपना training start कर दो but I can't sing in this weather लेकिन मैं तो यह weather में नहीं का सकती come on dear we'll sing together चलो हम लोग एक साथ गाएंगे just put your scarf and shash scarf मतलब वही हो जोलर की लोग पानती है shash भी sashay cloth होता है worn around the shoulder यह फिर waist के around जो पहना जाता है क्योंकि ठंड था ना इसलिए वो बुला की बस यह लगा लो और चलो गाते हैं हम लोग कुवे कुवेश कुवेश यह गाने start कर दिया so the frog and night angle journeyed up and down the scale अगदम बहुत high pitch फिर low pitch फिर high pitch फिर low pitch फिर से कर रहा था अगदम for six hour till she was shivering अगदम 6 गांटे तक वो training दे दिया till she was shivering अगदम कापने लगी वो and her voice word hoosh hoosh मतलब क्या होता है rough unclear क्योंकि बहुत देर आप गाना होगे तो आपका आवाज भी नहीं निकलेगा इसले पूरा rough हो गया था अगदम quivering क्यों मतलब क्या होता है कि shaking थंडा भी था और बहुत बहुत देर तक वो training दे दिया दो subdued subdued मतलब क्या होता है lacking energy उसके पास energy बजा नहीं था and sleep deprived मतलब वो ज्यादा सब्सक्राइब नहीं थी in the night her throat reviewed फिर वो क्या कि वो नाइट में जब सब्सक्राइब तो उसका थ्रोट जो है वो फिर से review review मतलब क्या होता है regain energy वापस energy आ गया था उसमें and the sumac tree was bored मतलब पूरा समेक्ट जो है वो आसपास पूरा बहर गया था with a breathless titled crown अब इतना वो फेमस हो गए हो चुकी थी कि बहुत मतलब उचे उचे दर्जे के लोग वहां पर आने लेगे जैसे की old of sandwich यह सब सब जो हमारे राइटर है वो उनका खुद का imagination है यह सब जान मुझके बनाए है वो दिखाना चाहते कि वह कितना popular हो गए थी duck of Kent, mallard, mallard मतलब क्या होता है type of duck एक होता है and milady of trent का milady मतलब noble french woman मतलब बहुत उचे दर्जे की french woman trent मतलब कहां पर कहां के यह लोग थी river in England जो है वहां के यह लोग थे martin cardinal mephisto यह सब सब बड़े बड़े नाम दिया गया था कि बताने के लिए कि बहुत लोग वह बहुत popular हो गई थी और सब बड़े दूर दूर से लोग वहां पर आ रहे थे उसका present site नहों रहा था इसलि लोग वहां पर आ रहे थे glittering glittering मतलब सब अगदम sign कर रहे थे एकदम in the interval sad triggering and जब interval होता था जब ब्रेक लेती थी अगाने के बीच में तब सब अगदम एक दूसरे से बाते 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 करते थे कियार कितना चबाती है ऐसे वैसे and the frog observed them glitter frog observe भी करता था उनको glitter करते वह मतलब shine करते वह with a joy both sweet and bitter तो उसको क्योंकि वह sweet इसलिए क्योंकि उसको बस पैसा आ रहा था और bitter इसलिए क्योंकि उसको jealous feel रहा था कि यार कोई और आ कि मतलब उसको लगता था कि मैं ही सबसे अच्छा गाता हूं और कोई अच्छा नहीं आता अच्छा था सौंग्स फूर सिल्वर ट्राइट तो स्कोल्डर सुमर रोज उसको टाटते रहा था था और यू मस्ट प्रैक्टिस इवन लॉंगर आप तुमको और ज्यादा देर प्रैक्टिस करना चाहिए तिल वो तिल यूर वोईस लाइक माइन ग्रो स्ट्रॉंगर मेर जादा पैसे कमाने के पिछे हम लोग को यू स्ट्रॉंगर मतलब करना चाहिए हम लोग को वी मस्ट एम फोर बैटर बिलिंग हम लोग ज्यादा पैसे कमाने के पिछे हम लोग करना चाहिए हम लोग को यू स्टिल ओमिस शिक्ष्टी सिलिंग क्योंकि वह फीज भी तो लेता था इसलिए अभी भी तुम हमको 60 सिलिंग मतलब यू के करन्सी है इतना अभी भी तुम हमको देगे इसलिए तुम ज्यादा ध्यान दो पब्लिक को ज्यादा खुश करो ताकि हम ज्यादा पैसा कमाए दे बाइड दे नाइट एंगल ग्रीव मुष्व और पेल मतलब क्या होता है कि वह एकदम दुखी होते गई पेल मतलब कि अब वह ज्यादा खुश नहीं रहने लगी और पेल मतलब उतना अच्छा उसका आवाज नहीं होने लगा नाइट और नाइट हर टायर्ट शॉंग मतलब होता है सैंग कुक्ली एंड ट्रिल एंड बाउंस अलॉंग वो गदम इदम जल्दी अल्दी का दी और वो खतम की सब गाना होगे रहा तिल दब बर्ट्स अंद बीश्ट ग्रीव टायर्ट सब को एकदम क्या हुआ कि बर्ट्स और जो जितने भी वहाँ पे लोग थे है सब टायर्ट हो गए तो एट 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 वोई सो अनिंस्पाइड अब उसका वाज में वैसा अनिस्पाइड मतलब उतना ज्यादा अच्छा नहीं रहा क्योंकि वह सब फ्रॉक का किया दरा था वही उसको आवाज पूरा खराब कर दिया था एंड टिकेट ऑफिस ग्रॉस क्रेश्ट जो टिकेट ऑफिस था वो पूरा क्राश हो गया कोई नहीं आने लगा एंड शी ग्रीव मॉर मॉरोस मतलब क्या होता है कि मिजरेबल वो अगदम और बेहुदा हो गई by for her years where now addicted लेकिन उसका कांचो अब अब addicted हो गया था प्रेज के लिए कि जो सब लोग विख लीए कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा वो अगदम addicted हो गये तैe उसीग का शीच का कि था अगदम जो वह जो जो हो अन टया उन्ट मेंनोबश गेव नो डिलाइट और रात को अकेले गाने में अब क्योंकि कोई तो आता नहीं था कोई मजा उसको नहीं आता था नाव द फ्रोग पॉफ्ट अप फित रेज वो गुदम गुसा हो गया अगदम और ब्रेलेस बर्ट ब्रेलेस ब्रेलेस बर्ट तरह दिमाग मात है नहीं यू और अस्टेज पर अपना दिमाग लगा और फॉल फैशन पुफ पॉफ योड लंग्स आउट योड पैशन अगद ब्लेंड विट ब्लाइड विट टियर्स पूरा अश्व हो रहा था क्योंकि वो एकदम उसको पूरा वाज उसका खराब कर दिया था वो फ्रोग द नाइट एंगल हर्द हेम आउट इन साइलेंज ट्राइड पॉफ टाफ बस्त वें और डाइड वह इतना जोर से काभू अ इतना हिम्मत तरह सब लगाती और इसी में उसका क्या हुआ कि उसका जो वें था जुन्नास था वो फट गया और वो मर गई सट्ट था फ्रोग आई ट्राइड टुटीछ को बस सिखा रहा था पट सी वसट्ट क्रिएचर लेकिन वह तो एक बयोकु प्रीचर थी फार टू नर्वस दिन पर तो नर्वस रहती थी फार टू तो तेंदिन मेरें टेंशन मेरा थे थी फार टू प्रॉंट जो कुछ भी क ना तुम्हारा अपना होना चाहिए था किसी कोपी या फिर हम सिखाए तो उससे नहीं होगा अग्दम पूरा वो ब्लेड अंड्राइवर्ड मतलग कोई उसका कॉम्पेटर नहीं था कोई नहीं उसको रोकने वाला था थू दब बॉग वो जो बॉग था वहाँ पे एकदम यह अपना काते रहता था था मस्ती में एकदम कोई इसको रोकने वाला नहीं था तो इस पूएम से हमें यह समझ में आना कि हमें जो हमारे पास जो होता है टालेंट जो भी हमारे पास जो चीज होता है उस पर हमें खोश होना चाहिए उस पर हमें गर्व करना चाहिए और यह किसी कॉपी करते हैं में पुरा जिंदगी नहीं बिताना चाहिए तो यही था आपको यह और सारी जितने हैं यह सब आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करने शेयर कर दें और सब्सक्राइब करते हैं धन्यमाद